पहले सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि जो इंडियन हमारी एयरफोर्स ने जो ठिकानों को तबाह किया है जैश ए मोहम्मद के, तो ये सबसे पहले इसका वीडियो आपको दिखा देते हैं। अरसालन, ये हमारी तरफ से नहीं है, इंडियन आर्मी की तरफ से अरसालन सिद्दीकी का ये वीडियो है जिसमें आपको दिखाया जा रहा है कि किस तरह से उन्होंने Indian Air Force ने हमारे वहाँ के ठिकानों को तबाह किया है।
वाकई ये आप देख सकते हैं, ये तस्वीर देख सकते हैं आप कि किस तरीके से ये जो वीडियो दिखाई दे रहा है ये पाकिस्तान की तरफ से ही जारी किया गया है, जिसमें देखा जा सकता है कि यहां पर जबरदस्त तरीके से पाकिस्तान को हमला किया गया है, पाकिस्तान पर बम बरसाए गए हैं और लगभग 2000 किलो बम पाकिस्तान पर बरसाए गए हैं। कुछ और तस्वीरें मोनिका क्या हमारे पास और हैं?
जी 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 सर, देखिए मेजर जनरल आसिफ गफूर जो पाकिस्तान आर्मी के ही ये जनरल हैं, इन्होंने भी प्रवक्ता हैं सर, ये इन्होंने ये तस्वीरें अपलोड की हैं कि किस तरह से उन्होंने Indian Air Force ने हमारे वहाँ के ठिकानों को तबाह किया है।
प्रवक्ता है, ये प्रवक्ता है मेजर जनरल।
देखिए उनकी तस्वीरें बिल्कुल नेस्तनाबूद कर दिया है बिल्कुल उनके ठिकानों को। ये देखिए आप देख सकते हैं।
वाकई ये तस्वीरें देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से ये सबूत है। मेजर जनरल आसिफ गफूर जो पाकिस्तानी आर्मी के प्रवक्ता हैं, तीन दिन पहले ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी और बताया था कि किस तरह से वो भारत को जवाब देंगे, लेकिन अब वो फोटो पोस्ट कर रहे हैं और बता रहे हैं कि भारतीय एयरफोर्स ने किस तरह से नेस्त नाबूद कर दिया है। तस्वीरें देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि अब सबूत मिलने शुरू हो गए हैं और जिस तरीके से लगातार कहा जा रहा था कि पाकिस्तान भी जवाब देगा, अब कहा जा सकता है कि जवाब देने के लिए कुछ बचा ही नहीं, क्योंकि जो ट्रेनिंग कैंप पाकिस्तान की ओर से चलाए जाते थे, जो वहां पर जैश ए मोहम्मद लश्कर के जो ट्रेनिंग कैंप्स थे, आतंकवादी जो पल रहे थे, उनको वहां से हटा दिया है, चीथड़े उड़ा दिए हैं। क्या मोनिका माना जाए?
जी सर बिल्कुल, उन्होंने बिल्कुल तबाह करके रख दिया उनके। और ये सबसे बड़ा कदम है हमारा उसके लिए।
वाकई
बारह दिन बाद बारह मिराज लड़ाकू विमानों से उनके ठिकानों को बिल्कुल तबाह कर दिया। सबसे बड़ा कदम है हमारी इंडियन फोर्स की तरफ।
अब ए, ट्वीट, ट्वीट पर क्या कुछ चल रही है ये जरा बताइए।
देखिए राहुल गांधी की तरफ से आज सुबह आठ बजे एक लाइन का इनका इन्होंने ट्वीट किया है, salute the pilots of the IAF. ये राहुल गांधी का सुबह आठ बज के पाँच मिनट पे ये ट्वीट किया गया है।
वाकई ये शौर्य दिखाता है कि आज मंगलवार को किस तरह से भारत का मंगल ही मंगल हो गया है और कितनी खुशी पूरे देश भर में। दूसरा ट्वीट मोनिका।
दूसरा अरविंद केजरीवाल जी ने ये ट्वीट किया है, salute the bravery of Indian air force pilots who have made us proud by striking terror targets in Pakistan. मतलब जिस तरह से वो सैल्यूट कर रहे हैं, मतलब वो पूरे देश में खुशी का बहुत ही ज़्यादा माहौल है।
वाकई
हमारी जो बॉलीवुड है, बॉलीवुड की तरफ से भी परेश रावल जी ने ये सैल्यूट किया है, truly beautiful good morning, thanks to Narendra Modi sir and brave hearts of our army, जय हो।
वाकई जय हो, क्योंकि जय होना भी चाहिए कि जिस तरीके से लगातार सवाल उठ रहे थे, उसके बाद अब बता दिया कि भारतीय आर्मी जो है, भारतीय एयरफोर्स जो है और भारत वो पाकिस्तान में घुसकर बदला लेता है।
ये देखिए सब, ये ट्वीट देखो, डॉक्टर कुमार विश्वास ने क्या ट्वीट किया है। इस बार Surgical Strike 2 का कोई भी सबूत मांगे तो IFMSC से अनुरोध है कि आप जाबाजों से जाबाजों से जैसा हजार टन का सबूत इमरान खान जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं उनको दिया है, वैसा ही 100-200 ग्राम का सबूत ऐसे लोगों को भी जरूर पहुंचाया जाए। मतलब
वाकई बहुत बड़ी बात है। और मीडिया में अब क्या कुछ चल रहा है, भारतीय मीडिया में क्या चल रहा है, जरा वो भी दिखा दो।
भारतीय मीडिया में लगातार खबरें आ रही हैं कि 12 दिन बाद 12 मिराज लड़ाकू विमानों का इस्तेमाल किया गया। भारत की ओर से सबसे बड़ी कार्रवाई है ये सर्जिकल स्ट्राइक पे पुलवामा का बदला ले लिया गया है। वायुसेना की ओर से सबसे बड़ा एक्शन है।
वाकई वाकई।